दोस्तों आपका स्वागत है बहुत बहुत हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अगर बीए के स्टूडेंट हो या तो बीएससी के स्टूडेंट हो, चाहे आप सेकेंड ईयर में हो चाहे आप थर्ड ईयर में हो, आप अपना रिजल्ट कैसे देख सकते हैं। मैं आपको सिर्फ यहां पर देखने का तरीका बताऊंगा। जैसे अभी तक आपका रिजल्ट जो है आया नहीं है, मैं आपको सिर्फ यह बताऊंगा कि अगर रिजल्ट आपका आता है तो आप कैसे उसको आसानी से तुरंत देख सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही रिजल्ट आप लोग का आए मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता सकूं कि आपका रिजल्ट आया है और अपना आप रिजल्ट चेक कर लें। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आपको किस तरीके से अपना रिजल्ट देखना है। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और फिर से वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल की वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस तो होगा। उसके बाद आपको वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाना है। वहाँ पर जाने के बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा ऊपर आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिजल्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर अपना रिजल्ट जो है जो देख सकते हैं। तो देखिए किस प्रकार से देखना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है रिजल्ट 2020 ऑनवर्ड पर। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अगर आपका रिजल्ट जो हो आया होगा तो आपको यहाँ पर शो होना शुरू हो जाएगा। देखिए इसमें फ़िलहाल में बीकॉम थर्ड ईयर का जो है एग्ज़ाम आया हुआ है, जो कि दस नौ दो हज़ार इक्कीस को आया हुआ है। तो अगर आप बीकॉम थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं तो अगर आप अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं तो आप रोल नंबर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कैप्चा कोड को भरना है और सबमिट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो है वो रिजल्ट दिखाना शुरू हो जाएगा। इसी प्रकार से बीए या बीएससी या BSc first year second year के स्टूडेंट हो तो आप लोग का जो रिजल्ट है यहीं पर देखने को मिलेगा। आप लोग आसानी से यहाँ पर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो आपको सिंपल कुछ करना नहीं है, सिर्फ रोल नंबर डालना है और कैप्चा कोड को डालना है। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप अपना रिजल्ट आसानी से देख सकते हैं। तुरंत अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं, अगर मान लीजिए कि आपके उस समय आपकी जो वेबसाइट है ओपन नहीं होती तो आप क्या करेंगे, तो सबसे पहले देखिए आपको जाना है, यह वीडियो जो है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया जाएगा, उस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यह जो साइट है वो तुरंत ओपन होगी, क्योंकि इस साइट को मैं एग्जाम के पहले ही वहाँ पर लिंक कर दिया हूँ। तो आप अगर हमारे चैनल से सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आप वहाँ से जुड़ जाएंगे और वहाँ से अपना रिजल्ट तुरंत देख सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताना चाहता था। अगर आप BA first year, second year या थर्ड ईयर के स्टूडेंट है या चाहे BSc first year third year के स्टूडेंट हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि अपना रिजल्ट आप आसानी से देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।